फ्रेंड्स, आप सभी लोग कैसे हो? आई होप सो आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। फिर से आप सभी का स्वागत है अर्चना महादेव भक्ति चैनल में। तो ये देखिए, मेरे पास बची हुई सब्जी रखी हुई है। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि कभी-कभी हमारे किचन में सब्जी, दाल, चावल, रोटी कुछ ना कुछ तो बच ही जाता है। तो मेरे यहाँ सभी को ये सब्जी बहुत पसंद आई थी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा बच गया। तो मैं सोच ही रही थी कि इसको क्या करूँ, फेंकने का भी मन नहीं कर रहा था, क्योंकि आप सभी को पता है कि कितनी मेहनत से खाने हमारे घर में बनते हैं और कितनी मेहनत से कमाए जाते हैं। तो मुझे बहुत ही अलग फीलिंग आ रही थी कि मैं क्या करूँ अब इसका, और किसी को दे भी नहीं सकती। तो फिर सोचते सोचते मैंने सोचा कि चलो क्यों ना इसकी एक ऐसी रेसिपी बनाई जाए कि ताकि ये ख़त्म भी हो जाए और इसको आप लंच में भी इस्तेमाल कर पाएँ और आप इसको breakfast में भी इस्तेमाल कर पाएँ। तो चलिए इसको रख देते हैं साइड में, आइए अपनी सामान तैयार कर लेते हैं। तो देखिए हमने दो टमाटर टमाटर कट किया है, है मीडियम साइज़ का, और हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज कट किया है, और इधर हमने इमली भिगो के रखी हुई है। इमली एकदम अच्छे से फूल गई है। तो ये देखिए आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, ये देखिए कितने बढ़िया से फूल गई है। और इसका पल्प हम सारा पानी में निकाल लेंगे इमली का। और इधर हमने एक हरी मिर्च कट कर ली है, आप चाहे तो लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए हमने कढ़ाई रख दी गैस पे और गैस को हम ऑन कर लेते हैं। अब आप सोच रहे होंगे मेरी कढ़ाई तो बहुत गंदी लग रही है, लेकिन आपको बता दूँ इसमें मैंने केले की सब्ज़ी अभी-अभी बनाई है, सूखे केले की सब्ज़ी, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें हम बना सकते हैं। कौन जाए फिर से इसको धुलने, थोड़ी सी मैं आलसी हूँ इसलिए धुलना नहीं चाह रही हूँ। चलो इसी में बना लेते हैं फटाफट। तो तैयार करते हैं अपनी रेसिपी। तो हमारे तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम ऐड करेंगे जीरा, और जीरा जैसे ही तड़कने लगेगा इसमें हम ऐड करेंगे अपने कटे हुए प्याज और मिर्च। तो देखिए तेल बिल्कुल बढ़िया सा गर्म हो गया है और इसमें से धुएँ आने लगे हैं। तो इसमें हम डाल देते हैं जीरा, और जीरा अच्छे से तड़क जाए, मतलब हो जाए, इसके बाद हम डालेंगे अपना प्याज और हरा मिर्च। तो ये देखिए हमने कट किया है जो इसमें ऐड कर देते हैं और इन सभी को अच्छे से हम भुनेंगे। इसको हम तब तक भुनेंगे जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। तो ये देखिए हमारा प्याज अच्छे से गोल्डन हो चुका है, जैसा हमको चाहिए था उसी तरह से ये हो गया है। अब इसमें हम कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे।
यकीन मानिए फ्रेंड, ये रेसिपी आप सभी को बहुत पसंद आएगी। यदि आपके घर में सब्जियाँ बची हों, आप फटाफट अलग-अलग तरीके से रेसिपी को तैयार कर सकते हैं और उसको एंजॉय कर सकते हैं और सभी घर वालों को बहुत पसंद आएगा और बहुत ही जल्दी बनके तैयार होगा। तो देखिए, हमने कुछ मसाले लिए हैं। सबसे पहले धनिया पाउडर, काला नमक और गरम मसाला, ये लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर है। और इन सभी को हम सारे मसालों को इसमें ऐड कर देंगे। हमें बहुत मसाले की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे आलू टमाटर की सब्ज़ी में मसाले पहले से ही ऐड हैं। तो इन सभी को अच्छे से हम मिक्स करेंगे और टमाटर को अच्छे से मैश करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से बहुत ही चटपटी बन के तैयार होगी। आप सभी को बहुत मज़ा आएगा, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरह से यदि आपकी सब्ज़ी बच जाए तो। अब हम इसमें एक चुटकी के करीब हींग डालेंगे। हींग डालने से क्या होता है, मटर जो है भारीपन होता है और किसी किसी को मटर नुकसान कर देता है, तो इससे हमारी पाचन क्रिया अच्छे से बनी रहेगी और मटर हमें नुकसान नहीं करेगा। तो इसमें हम देखिए आलू टमाटर के जो है रसे हैं थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं ताकि हमारा टमाटर जो है अच्छे से गल जाए और हमारा मसाला जले नहीं। आप चाहें तो पानी भी ऐड कर सकते हैं ताकि आपका मसाला जले नहीं। और इन सभी को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और अब बारी आती है हमारी इमली के पानी की बारी। जो हमने इमली के पानी निकाल के रखे हुए हैं, सारे पल्प निकाल के रखे हुए हैं, उसको हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए, इमली का पानी डालने से ये होता है फ्रेंड्स कि इसमें खट्टापन बहुत ही ज़्यादा हो जाता है और बहुत मज़ा आता है खाने में। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, आप इसको नाश्ते में भी ले सकते हैं और या तो आप इसको लंच में भी चावल रोटी से आप इसको खा सकते हैं। बहुत ही मज़ा आएगा आप सभी को, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। चलिए इसको ढक देते हैं और इसको होने देते हैं। और एक यदि मेरी रेसिपी आप सभी को पसंद आए तो लाइक करें, सभी के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड्स। सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरी देखिएगा, स्किप नहीं करिएगा और जब तक आप लोग देखेंगे तभी आप लोग को समझ में आएगा कि ये रेसिपी कैसी बनी हुई है। तो वीडियो पूरी देखिएगा और अपना प्यार देते रहिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहेगी। तो ये देखिए, हमने मटर बॉयल करके रखा था, इसमें हम ऐड कर देंगे मटर। आप सोच रहे होंगे मैंने छोला बनाया, नहीं नहीं, छोला नहीं है, ये है आलू मटर की बढ़िया सी चटपटी सब्जी जो कि आप सभी को बहुत पसंद आएगी। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए आलू टमाटर हम सारे इसमें ऐड कर देंगे। ऐसे हमारा आलू टमाटर भी मतलब मज़े से बन जाएगा, इसमें ऐड हो जाएगा और सभी लोग को पसंद भी आ जाएगा और हमारा आलू टमाटर वेस्ट भी नहीं होगा। तो देखिए इस तरह से एक नई रेसिपी बनके तैयार हो गई है और इसको हम पकने देते हैं।
और आप लोग देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से बनाइए, सीखिए और स्वस्थ और मस्त रहिए और सभी को मस्त रखिए और मेरे चैनल को हमेशा प्यार देते रहिए। तो ये देखिए कितनी बढ़िया सी आलू मटर टमाटर की सब्जी बनके बिल्कुल मस्त तैयार है। मेरे घर में तो सभी को बहुत पसंद आती है। तो मैं अगर जब भी आलू टमाटर की सब्ज़ी बच जाती है तो मैं इसी तरह से बनाया करती हूँ और सभी को मज़ा आता है। और जब हम इसको सर्व करेंगे खाने के लिए तो इसमें एक चम्मच घी ऐड करें, बहुत ही मज़ा आएगा खाने में आप सभी को। और आप चाहें तो इसको नमकीन पापड़ी डाल के भी आप इसको खा सकते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया, ये ठंडा हो गया है तो देखिए कितना गाढ़ा हो गया है और एकदम मस्त चटपटा बन के तैयार है। तो आ रहा है ना मुंह में आपके पानी, तो बनाइए, खाइए, मज़ा लीजिए और मेरे चैनल को इसी तरह से प्यार देते रहिए। मिलते हैं आप सभी को एक नई रेसिपी में अगली वीडियो में। तो देखिए जिसमें आलू टमाटर की सब्जी थी उसी में हमने इसको निकाल लिया है और देखिए कितनी बढ़िया बनके तैयार हो गई है। और बिल्कुल कोई मेहनत नहीं लगा, कोई झंझट नहीं लगा, पाँच दस मिनट में ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है। वीडियो बहुत मेहनत से बनती है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ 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 लाइक करिए, शेयर करिए ज़रूर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स यदि आप मेरे चैनल पे नए हो तो। एंजॉय करिए। मिलते हैं आप सभी को अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye friends.